Hello students, welcome back my YouTube channel drawing 78। बच्चों, आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे 15 सेंटीमीटर भुजा के वर्ग में गुलाब के फूल, उसकी कलियों और पत्तियों पर आधारित आलेखन बनाना। आलेखन में हम एक हंस की सुंदर आकृति को भी समायोजित करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले तो हम यहाँ पर एक हंस पक्षी बनाएंगे। ये गर्दन की ऊपरी लाइन हो जाएगी। यहाँ पर देखिए इसका सिर बना रहे हैं। अब जैसे जैसे गर्दन नीचे आएगी वैसे वैसे मोटी होती जाएगी। यहाँ पर हंस की चोंच बनाएंगे। देखिए इस तरफ चौड़ी जैसे जैसे आगे आई है चौड़ाई कम होती गई है और चोंच की लंबाई लगभग सिर की लंबाई के बराबर हमने रखा है। ये आंख हो गई इसकी। हंस के सिर पर यह डिजाइन बना देने से ये थोड़ा और भी अलंकारिक लगने लगता है। ये हंस का इस साइड वाला पंख हो जाएगा। दूसरी साइड का भी पंख थोड़ा सा दिखाई दे रहा है। ये हंस की थोड़ी सी पूंछ भी दिखाई दे रही है। इस प्रकार देखिए बच्चों, हंस पक्षी बनकर तैयार हो गया। इन आकृतियों द्वारा इसके पंख को हम और भी थोड़ा अधिक अलंकारिक बनाने का प्रयास करते हैं। इस प्रकार देखिए बच्चों, यहाँ पर हंस की आकृति बन गई है। अब हम लगभग बीचों बीच में बड़ा सा गुलाब का फूल बनाएंगे। ये सामने वाली पंखुड़ी हो गई, ये इसके पीछे है जो कि अभी पूरी तरह से खिली नहीं है। देखिए ये पंखुड़ियाँ बिल्कुल निकलना चाह रही हैं। ये दोनों पंखुड़ियाँ अभी बहुत ही कम दिखाई दे रही हैं। अब देखिए हम वे पंखुड़ियाँ बनाएंगे जो इसके चारों ओर दिखाई दे रही हैं और पूरी तरह से खिल चुकी हैं। सबसे पहले तो हम अपनी ओर पंखुड़ी बनाएंगे एक।
देखिए इसका अगला हिस्सा ऊपर की ओर मुड़ गया है। एक पंखुड़ी इस तरफ इससे थोड़ी छोटी दिखेगी। देखिए बिल्कुल नुकीली ना होकर आगे हल्का सा गोल है। ऐसी ही एक पंखुड़ी इस तरफ बना रहे हैं। देखिए इनके किनारे भी थोड़ा थोड़ा ऊपर की ओर मुड़े हुए हैं। अब ये दो पंखुड़ियाँ इनसे भी छोटी दिखेंगी। इस खाली जगह में एक पंखुड़ी और बना रहे हैं। इस प्रकार देखिए बच्चों, इस फूल में छह पंखुड़ियाँ बाहर की ओर दिखाई दे रही हैं और हमारा फूल बनकर तैयार हो गया। अब हम वो टहनी बनाएंगे जिसमें कि फूल लगा हुआ है। एक टहनी हम और बना रहे हैं जिसमें कि कली लगाएंगे। इस प्रकार देखिए बच्चों, ये खिलती हुई कली बन गई। एक कली देखिए इस खाली स्थान में भी बना देते हैं। इस प्रकार देखिए बच्चों, आलेखन में दो कलियां, एक बड़ा सा फूल बन गया है। अब खाली स्थानों को हम पत्तियों से भरेंगे। तो देखिए यहाँ पर हम तीन पत्तियां बनाएंगे एक ही टहनी में लगी हुई।
गुलाब के आलेखन में कम से कम एक स्थान पर तीन पत्तियों का समूह जरूर बना दिया जाता है, क्योंकि गुलाब की पत्तियां अक्सर तीन या पांच के समूह में ही पाई जाती हैं।
अब देखिए एक पत्ती यहाँ लगी है।
एक पत्ती इसमें लगाएंगे ऐसी ही। और इस खाली स्थान में एक पत्ती हो जाएगी। देखिए इस खाली स्थान में भी एक पत्ती बनाएंगे हम।
रिक्त स्थानों में ये सब डिजाइनें बना देने से हमारा आलेखन और भी सुंदर लगने लगता है। यहाँ पर एक पत्ती फूल के पीछे टहनी से जुड़ी हुई है, जो कि हमें नीचे की ओर झुकी हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पर भी पर्याप्त जगह दिखाई दे रही है। एक पत्ती हम यहाँ भी बना सकते हैं।
अब देखिए इन स्थानों पर जहाँ पर पत्ती बनाना संभव है वहाँ पर पत्ती बनाएंगे।
एक पत्ती तो हम यहाँ इस कोने पर बनाएंगे क्योंकि यहाँ पर पर्याप्त जगह है। एक पत्ती बनाने का प्रयास हम यहाँ पर भी कर रहे हैं। वैसे जगह तो यहाँ पर हमें कम दिख रही है।
देखिए यहाँ पर जगह कम है, यहाँ पर हम पत्ती नहीं बनाएंगे। इस प्रकार देखिए बच्चों, वर्ग में गुलाब के पुष्प उसकी कलियों और पत्तियों पर आधारित आलेखन बनकर तैयार हो जाता है।
गुलाब के आलेखन को कलर करने का एक वीडियो मैं पहले भी बना चुका हूँ, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फिर भी इसको कलर करने का तरीका मैं मौखिक आपको बताए दे रहा हूँ। देखिए, इसके बैकग्राउंड को यानी वर्ग के अंदर ये जो खाली जगहें हैं इनको हम पीले कलर से कर सकते हैं। इसके फूल को और कलियों को हम लाल कर सकते हैं और हंस पक्षी को सफ़ेद में बहुत कम लाल मिलाकर गुलाबी कर सकते हैं। पत्तियां इसकी हरे रंग से हो जाएंगी या हरे में पीला मिलाकर धानी कलर से भी कर सकते हैं, या फिर पत्तियों का आधा हिस्सा धानी से कर दें और आधा हिस्सा गहरे हरे से कर दें। गहरे हरे से ही इसकी आउटलाइनें फेर देंगे। इस प्रकार हमारा आलेखन देखने में सुंदर लगने लगेगा। यदि आपको हमारा आलेखन पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, अपने मित्रों में शेयर करें और चैनल को हमारे अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे भी सब्सक्राइब अवश्य कर लें।